डियर गाइस आज दो चार देन से एक वीडियो चल रहा है काफी ट्रेंडिंग में यूट्यूब पे फूचर मेकर फूचर मेकर तो क्या है फूचर मेकर कमपणी और क्या हुआ इसके साथ फूचर मेकर कमपणी एक मल्टी लेवल मार्केटिंग कमपणी है जिसे हिसार हर्यान से रादे सामने स्टार्ट किया तो जिनके पार्टनर से बंसी ये कमपनी कुछ ऐसे प्रोड़क्ट होती थी या किसी से लेती थी जिनकी वैल्यू, मार्केट वैल्यू बहुत का महेंदेनिक भासकर में लिखा हुआ है कि 75 रुपे से 3,000 रुपे तक की कीमत के समानों को ये लोग 7,500 रुपे में लोगो बैचते थे और जो आदमी दो लोगो ये बैच देता है उसे 25 रुपे मेना मिलता था यदि आपने 10 लोगो वो प्रोड़क्ट बैच दिया तो आपको 12,500 रुपे मिलेगा और जब गुवर्मेंट को इसके बारे में पता चला तो ये पूरी तरीके से एक फ्रोड हुआ तो गुवर्मेंट ने तेलंगना कि इसके एक ओफिस था जिसे सील कर दिया और इस कंपनी को बंद कर दिया अब आगे की में बात आपको बताता हूँ इसमें एक और प्लान था कि 2,25,00 रुपे आप लगाओ और आपको 32,500 रुपे मंतली मिलेंगे 24 महिने तक अब मैं आपको एक छोटी सी कैलकुलेशन दिखाता हूँ दोस्तों यह अपना कैलकुलेटर है अपने काम करते हैं इसमें 32,500 गुणित करते हैं हम 24 महिने मतलब यह कहते हैं कि आप 2,25,00 रुपे लगाओ आपको 7,80,000 रुपे मिलेंगे क्या यह पॉसिबल है और यह पॉसिबल नहीं है लेकिन इंडिया में जो पॉसिबल नहीं होता वो काम आसानी से हो जाता क्योंकि हम लोग बहुत लाज़ची है बहुत जल्दी पेसा कमाने क को दो मिनट में उसे निकाल ले लेकिन उसमें साही परसाथ की गलती नहीं थी उसमें लालची लोगों की थी जिनने लालच में आकर इसमें पार्टिसिपेट किया और अपना पूरा इमानदारी और मेनस से कमाया हुआ पैसा दे दिया दोस्तों डर बेरूजगारी और आप आपके मजबूरी का फायदा आप काफी लोग उठा रहे हैं आपका सोसंड कर रहे हैं मैं आपसे विंति करता हूं हाद जोड़कर कि दोस्तों ऐसी फ्रोट चीचों के शक्र में बिलकुल ना आए इमानदारी से कमाया हुआ पैसा ही आपको सुकून देगा है मैं आपको ब लेते होंगे लेकिन हो कभी सेटिस्पाई नहीं रहे पाते क्योंकि यह उनके जीवन का दुर्भाग की होता है कि वह इसे जंजल में फास जाते हैं यहां से नहों बहार निकल सकते और ना आगे बढ़ सकते हैं I hope कि आपको वीडियों अच्छा लगाओ आपको उन लोगों करते हैं प्लीज उन लोगों उसे कहें कि कोई नया काम स्टार्ट करें खुस रहेंगे और जो से कंपनियों के चक्करों ख़स गए हैं उन लोग के लिए मेरी शांत्मना है कि आप उसे छोड़ दें भूलना है को पेसा वापिक नहीं आना है और जो लोग कुछ नया करना च है झाल कि को लोग